हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे स्टडी व्यू Education चैनल में। आज की dictation 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड पे लिखेंगे और dictation का जो मैटर है लीगल मैटर है। Dictation स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। रेडी, स्टार्ट। यह मामला दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 433 क के संबंध में उत्पन्न एक विधिक प्रश्न उत्पन्न होने पर उच्चतम न्यायालय के इस पूर्ण पीठ के समक्ष आया, जिसने पुनः उक्त प्रश्न पर विनिश्चय के लिए इस मामले को बृहद पीठ के लिए संदर्भित कर दिया है। विराम। वर्ष 1978 में किए गए एक संशोधन के द्वारा दंड प्रक्रिया संहिता में जोड़े गए धारा 433 क के अंतर्गत निम्न उपबंध किया गया है। पैरा 433 क कुछ मामलों में छूट या लघुकरण की शक्तियों पर निर्बंधन। धारा 432 में किसी बात के होते हुए भी जहां किसी व्यक्ति को ऐसे अपराध के लिए जिसके लिए मृत्युदंड विधि द्वारा उपबंधित दंडों में से एक है, आजीवन कारावास का दंडादेश दिया गया है या धारा 433 के अधीन किसी व्यक्ति को दिए गए मृत्यु दंडादेश का आजीवन कारावास के रूप में लघुकरण किया गया है, वहां ऐसा व्यक्ति कारावास से तब तक नहीं छोड़ा जाएगा जब तक कि उसने 14 वर्ष का कारावास पूरा न कर लिया हो। अर्थात यदि किसी दोष सिद्धि को आजीवन कारावास का दंड दिया गया है तब उसे दंड के छूट या लघुकरण की दशा में तब तक नहीं छोड़ा जाएगा जब तक कि वह 14 वर्ष तक का कारावास नहीं भुगत चुका है। विराम। इस मामले में संविधान के अनुच्छेद 161 के अंतर्गत शक्ति के प्रयोग हरियाणा राज्य के राज्यपाल ने 9 अगस्त 2019 को कैदियों को जेल से मुक्त करने की एक नीति की घोषणा की।
जिसके तहत 75 वर्ष से अधिक आयु के कुछ कैदियों को 15 अगस्त 2019 को मुक्त किया गया। विराम। अपीलार्थी भारतीय दंड संहिता की धारा 302 ऑब्लिक चौंतीस के अंतर्गत आजीवन कारावास की सजा भुगत रहा था और कुल मिलाकर आठ वर्ष की सजा भुगतता था, किंतु उपर्युक्त नीति की घोषणा के बाद उसे 15 अगस्त 2019 को मात्र इस कारण मुक्त कर दिया गया कि उसकी उम्र 75 वर्ष से अधिक थी। विराम। मामला उच्चतम न्यायालय में सुनवाई के लिए लगा था। तब आदेश दिनांक चार सात दो हजार सत्रह के द्वारा न्यायालय ने अपीलार्थी की जमानत याचिका अस्वीकार कर दी थी। विराम। इसके बाद अपीलार्थी की ओर से जमानत के लिए दूसरी याचिका प्रस्तुत किया गया। तब न्यायालय को सूचित किया गया कि राज्य के नीतिगत निर्णय के तहत अपीलार्थी को अगस्त 2019 में स्थायी रूप से जेल से मुक्त कर दिया गया है। विराम। अतः न्यायालय ने अपीलार्थी की समय पूर्वक रिहाई पर राज्य सरकार से जवाब मांगा गया। विराम। प्रत्युत्तर में राज्य सरकार ने पीठ को सूचित किया कि राज्य के राज्यपाल ने संविधान के अनुच्छेद 161 के अंतर्गत प्रदत्त शक्ति के प्रयोग में दिनांक दो आठ दो हजार उन्नीस को एक आदेश जारी किया है, जिसके तहत कुछ श्रेणी के कैदियों को 15 अगस्त 2019 को उनके कारावास की अवधि में छूट प्रदान करते हुए उन्हें जेल से मुक्त कर दिया गया है। विराम। तदनुसार छोड़े गए दोष सिद्ध कैदियों की श्रेणी निम्नवत थी। नंबर एक, पंद्रह अगस्त 2019 को ऐसे पुरुष कैदी जिन्हें आजीवन कारावास का दंड दिया गया, जिसकी उम्र 75 वर्ष से अधिक है और उन्होंने आठ वर्ष तक की कारावास भुगत चुके हैं।
और ऐसे महिला 500 कैदी जो 15 अगस्त 2019 को पैंसठ वर्ष या अधिक उम्र की हैं और छः वर्ष का कारावास भुगत चुकी हैं और कारावास के दौरान उनका चरित्र उत्तम रहा है तथा निरुद्धि के दौरान उन्होंने पिछले दो वर्ष के भीतर कोई जेल अपराध नहीं किया है, उन्हें तत्काल छोड़ दिया जाएगा। नंबर दो, ऐसे कैदी जिन्हें आजीवन कारावास से भिन्न सजा दिया गया है, उपयुक्त अन्य शर्तों के अधीन मूल कारावास का दो बटा तीन सजा पंद्रह अगस्त 2019 को भुगत चुके हैं, उन्हें तत्काल छोड़ दिया जाएगा। नंबर तीन, किंतु निम्नलिखित श्रेणी के कैदियों को उपयुक्त छूट प्रदान नहीं किया जाएगा। स्टॉप। स्टूडेंट्स, जैसे ही आप ये डिक्टेशन लिख लेते हो तो प्लीज़ आप इसके हिंदी करके ज़रूर देखिए, इसको ट्रांसलेट करके ज़रूर देखिए कि आपने जो बनाया है आपको समझ में आई है या नहीं। और इस डिक्टेशन की जो पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम का लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो यदि आपने हमारे स्टडी व्यू Education चैनल और टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। Thank you.